Hello students, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम class 4 English Grammar का topic active and passive voice करेंगे। इस चैप्टर का हर एक कंसेप्ट मैं आपको बहुत ही अच्छे से डिटेल में समझाऊंगी, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अगर आप class 4 English Grammar का कोई और चैप्टर समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल Learning Notebook पर जरूर आएं। यहाँ हमने English Grammar का हर एक टॉपिक कवर करा हुआ है। और स्टूडेंट्स, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स और टेलीग्राम ग्रुप्स को भी ज्वाइन करें।
So let's see what all topics we are going to cover today in this video. First we will understand active and passive voice. उसके बाद हम करेंगे कुछ practice questions. Then we will move to our next topic, when to use active and passive voice and how to form passive voice. और आखिरी में स्टूडेंट्स मैं आपके साथ करूंगी कुछ इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस क्वेश्चंस इस टॉपिक के। So let's start with our first topic, active and passive voice. तो सबसे पहले हम समझेंगे Active Voice. एक सेंटेंस है मायरा लव्स कॉफी, यानी मायरा कॉफी बहुत अच्छी लगती है मायरा को कॉफी। अब यहाँ पे एक्शन क्या हो रहा है? यहाँ पे एक्शन है लव्स, और हमने वर्ब चैप्टर में पढ़ा था कि एक्शन को वर्ब कहते हैं। अब स्टूडेंट्स जो ये मायरा है, मायरा क्या है? Myra is doing this action. Myra is doing this action, इसलिए मायरा को कहेंगे डूअर ऑफ द एक्शन, जिसे हम कहते हैं सब्जेक्ट। यानी जो एक्शन कर रहा है उसे कहेंगे सब्जेक्ट। अब ये जो एक्शन हो रहा है ये किस पे हो रहा है? कॉफी पे। तो कॉफी क्या होएगा? कॉफी रिसीव्स द एक्शन, तो कॉफी कहलाएगी ऑब्जेक्ट। तो देखिए एक सेंटेंस में सब्जेक्ट होता है, एक्शन यानी वर्ब होती है और ऑब्जेक्ट होता है। Active Voice समझने के लिए अगर आपको ये समझ में आ गया है कि सब्जेक्ट, एक्शन, ऑब्जेक्ट क्या है किसी सेंटेंस का, तो समझ लीजिए आपको Active Voice समझ आ चुकी है। In Active Voice subject performs the action. तो Active Voice में जैसे कि मैंने आपको बताया, सब्जेक्ट जो होगा वो एक्शन को परफॉर्म कर रहा होगा, ठीक है। तो ये बात याद रखिए, जो Active Voice में हमेशा subject is performing the action, okay. जैसे कि यहाँ मायरा लव्स कॉफी, तो मायरा जो सब्जेक्ट है वो एक्शन परफॉर्म कर रही है, शी लव्स कॉफी, ठीक है।
First there is subject and in end there is object. तो Active Voice में जो सेंटेंसेस होते हैं वहां पे सब्जेक्ट पहले होता है, जैसे कि यहाँ पे देखिए मायरा जो सब्जेक्ट है वो पहले लिखा हुआ है, और जो ऑब्जेक्ट होगा वो बाद में लिखा होता है, जैसे कि इधर कॉफी जो ऑब्जेक्ट है वो बाद में लिखा होता है। तो ये सबसे बड़ी पहचान होती है Active Voice की कि सब्जेक्ट पहले होता है और ऑब्जेक्ट जो होगा वो बाद में होगा। और एग्जाम्पल्स दिखाती हूँ। The lady played the piano. तो यहाँ पे the lady कौन एक्शन कर रहा है? लेडी, तो वो सब्जेक्ट है, ये पहले लिखा हुआ है। और प्लेइंग क्या हुआ? एक्शन हुआ। और पियानो क्या हुआ? जो अब, अ, एक्शन रिसीव कर रहा है, यानी ऑब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट पहले है और ऑब्जेक्ट बाद में है। ओके, सो सब्जेक्ट परफॉर्म कर रहा है action. Let's see another example. The driver drove the car. तो ड्राइवर सब्जेक्ट हुआ, ड्रोव एक्शन हुआ और car object. So subject is performing the action on object. ठीक है। Now what is passive voice? Now let's see the sentence. Coffee is loved by Myra. अब जो पहले सेंटेंस था उसको चेंज कर दिया है, उसको Passive Voice बनाया है। Coffee is loved by Myra. अब इस सेंटेंस में भी मायरा जो है वो सब्जेक्ट ही है, but in passive voice subject is the receiver of the action. Subject action receive कर रहा होता है। तो by definition in passive voice subject is receiver of the action. यहाँ पे मायरा जो है वो सब्जेक्ट है। अब स्टूडेंट्स अगर आपको ये थोड़ी सी कंफ्यूजिंग लगता है कि भाई सब्जेक्ट यहाँ पे Active Voice में कुछ और कर रहा था, यहाँ पे कुछ और कर रहा है, तो एक सिंपल सी बात मैं आपको बताती हूँ कि Passive Voice में फर्स्ट देयर इज ऑब्जेक्ट, जैसे कि यहाँ पे इस सेंटेंस में कॉफी जो ऑब्जेक्ट है वो पहले लिखा है, and in end there is subject, जैसे कि जो सब्जेक्ट मायरा है वो इस सेंटेंस में बाद में लिखा हुआ है। तो बस आप ये बात याद रख सकते हैं कि Passive Voice में ऑब्जेक्ट पहले होता है और सब्जेक्ट बाद में होता है। ठीक है, कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं। The piano was played by the lady. अब यहाँ पे पियानो क्या है? ऑब्जेक्ट है, और सब्जेक्ट क्या है? लेडी। तो पियानो पहले लिखा है और लेडी बाद में लिखा है। ठीक है, ऐसे ही the race car was driven by the driver. तो रेस कार जो एक ऑब्जेक्ट है वो पहले है सेंटेंस में और ड्राइवर जो सब्जेक्ट है वो बाद में है।
तो ये पहचान होती है Active Voice और Passive Voice की। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आइए इसे और क्लियर करने के लिए हम करते हैं कुछ Practice Exercise। Pick out Active और Passive Voice। अब हमें ये सेंटेंसेस गिवन हैं और हमें बताना है whether that sentence is in Active और Passive Voice। So let's see the first sentence. This shopkeeper sells fresh vegetables. तो यहाँ पे shopkeeper is the subject, he is doing the action of selling, and what is the object? Vegetables. So subject is performing the action on object. तो ये क्या बना? Active Voice. ठीक है, next, teacher explained the poem clearly. So here teacher is subject, she is performing the action explanation यानी on poem, which is the object. So it is in Active Voice. Next sentence, our house is being renovated. अब यहाँ पे स्टूडेंट्स हाउस क्या है? It is an object, उस पे एक्शन हो रहा है and it is being renovated. Renovated action हो गया, तो यानी ऑब्जेक्ट पहले है। ऑब्जेक्ट पहले है तो ये कौन सा सेंटेंस हुआ? ये हुआ Passive Voice। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें सब्जेक्ट तो है ही नहीं। यस, इसमें सब्जेक्ट नहीं है। देखिए Passive Voice में इट्स नॉट नेसेसरीली कि आपको सब्जेक्ट गिवन हो, क्योंकि वो ऐसे बन सकते हैं, our house is being renovated, by whom नहीं गिवन, इट्स फाइन। ऑब्जेक्ट पहले है तो it is a Passive Voice। The poem was not explained well. Again here poem, it is an object और एक्सप्लेनेशन हमारा एक्शन हो गया and again there is no subject. तो ऑब्जेक्ट पहले हुआ तो ये क्या सेंटेंस है? ये सेंटेंस है Passive Voice। ठीक है, let's see the next sentence. Lunch is served between 1 PM and 3 PM. अब यहाँ पे लंच जो है वो क्या है? वो ऑब्जेक्ट है and it is served, but by whom वो गिवन नहीं है, यानी सब्जेक्ट मिसिंग है। अगर सब्जेक्ट लिखा भी होता तो वो एंड में लिखा होता, तो यानी ये कौन सा वॉइस हुआ? ये भी Passive Voice हुआ। ठीक है, तो Passive Voice में जरूरी नहीं है कि सब्जेक्ट गिवन हो, बट Active Voice में सब्जेक्ट हमेशा गिवन होगा और वो भी स्टार्टिंग में होगा।
Let's try few more sentences. He has taken a difficult catch. तो यहाँ पे ही जो सब्जेक्ट है, he is performing the action, taken action. तो इस सब, इस सेंटेंस में सब्जेक्ट पहले आ रहा है, तो ये क्या हुआ? Active voice. Last sentence, these plants will be watered once in a week. तो यहाँ देखिए ये जो प्लांट्स हैं ये क्या है? ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट पहले गिवन है, एक्शन हो रहा है वाटरिंग का, बट बाय हुम, यानी जो सब्जेक्ट है वो आना था पर नहीं लिखा, तो सब्जेक्ट बाद में है, ऑब्जेक्ट पहले है, तो ये बना Passive Voice. तो स्टूडेंट्स अब मुझे, uh, I am very sure that you have understood how to identify a sentence whether it is an active voice or a passive voice sentence. Next, let's learn when to use active and passive voice. तो पहले हम देखते हैं कि हम Active Voice कब यूज करते हैं। Sentence in active voice are simple, short and elegant. तो जो Active Voice के सेंटेंसेस हैं वो सिंपल होते हैं, शॉर्ट होते हैं और एलिगेंट होते हैं। और हम नेचुरली और कॉमनली Active Voice ही यूज करते हैं। अगर आप अपनी नॉर्मल अपनी लैंग्वेज की भाषा की बात करें तो जब हम बात करते हैं हम Active Voice ही यूजुअली यूज करते हैं। Active voice is more natural. जैसे कि मिसेस जैन टीचेस इंग्लिश, तो हम ऐसे ही बोलते हैं कि भाई मिसेस जैन टीचेस इंग्लिश, ये क्या है? ये Active Voice में है, यानी मिसेस जैन इंग्लिश पढ़ाती हैं। ऐसे ही बोलते हैं ना हम जब हम बात करते हैं अपनी किसी टीचर की, भाई वो टीचर इंग्लिश पढ़ाती है। या हम बोलते हैं कि English is taught by Mrs Jain, क्या हम ऐसे बोलते हैं कि इंग्लिश मिसेस जैन के द्वारा पढ़ाई जाती है? क्या हम Passive Voice यूज करते हैं नेचुरली? नहीं। तो क्वेश्चन है कि हम अगर ज्यादातर Active Voice में ही बात करते हैं, वही यूज करते हैं, तो हम Passive Voice कब यूज करते हैं? तो आइए अब ये देखते हैं when to use passive voice. When subject is more important than the object, then we use passive voice. जहां पे सब्जेक्ट जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है ऑब्जेक्ट से, वहां हम सेंटेंस को Passive Voice में बोलते हैं। For example, the chief guest was welcomed by the head girl.
So this means कि चीफ गेस्ट वाज, किसने वेलकम किया? हेड गर्ल ने। तो यहाँ पे हेड गर्ल जो सब्जेक्ट है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। भाई ये बात हो रही है कि चीफ गेस्ट को किसने वेलकम किया? हेड गर्ल ने। सो, ये सेंटेंस हमने बनाया Passive Voice में। इसी तरह से एक और एग्जांपल देती हूँ। My story was appreciated by all the जजेस। जो स्टोरी थी वो किसने अप्रिशिएट करी? सारे जजेस ने। तो जजेस जो सब्जेक्ट है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्टोरी से, तो इसलिए ये सेंटेंस भी फॉर्म हुआ है Passive Voice में। When the subject of action is not known, जब सब्जेक्ट उस एक्शन का हमें नहीं पता है, जब भी हम Passive Voice यूज करते हैं। For example, the road in front of our house was dug up. हमारे घर के सामने जो सड़क है वो खोदी गई थी। तो यहाँ पे हमें सब्जेक्ट नहीं पता, we don't know who dug up, who dug it, who dug it the road. तो इसलिए ऐसी जगह पे भी हम Passive Voice यूज करते हैं। एक और example, the identity cards were checked at the gate. जो आइडेंटिटी कार्ड्स थे वो गेट पर चेक हुए थे। अब किसने चेक करे, वी डोंट नो। ठीक है, तो ऐसी जगह पर हम करेंगे Passive Voice यूज, जहां पे एक्शन का सब्जेक्ट हमें नहीं पता है। तो ये दो मैंने आपको, अ, इंस्टेंसेस बताए हैं जहां पे हम Passive Voice यूज करते हैं। Now let's understand how to form Passive Voice. तो स्टूडेंट्स, ये जो टॉपिक है how to form Passive Voice, ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपको सेंटेंसेस गिवन होंगे Active Voice में और आपसे कहा जाएगा that form them in Passive Voice. ठीक है, तो Passive Voice में किसी सेंटेंस को फॉर्म करने से पहले आपको समझना होगा कि जो गिवन सेंटेंस है वो कौन से टेंस में है। तो ये जरा थोड़ा सा मुश्किल टॉपिक है, इसे प्लीज ध्यान से सुनिए। पहले हम सीखते हैं सिंपल प्रेजेंट टेंस। अगर आपको जो सेंटेंसेस गिवन है सिंपल प्रेजेंट टेंस में, जैसे कि माय पेरेंट्स गाइड मी या शी रिस्पेक्ट्स द टीचर्स, तो ये दोनों ही सेंटेंसेस हैं सिंपल प्रेजेंट टेंस। देखिए यहाँ पे लिखा है ना, parents guide me, respects, she respects, तो ये हुए सिंपल प्रेजेंट टेंस में। अब इन्हें हम कैसे कन्वर्ट करेंगे Passive Voice में, ये देखते हैं।
तो ये सिंपल प्रेजेंट टेंस में है ना, तो अब इसको Passive Voice में जब हम फॉर्म करेंगे तो हम इज, एम, आर इनमें से किसी का यूज करते हैं और वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म का यूज करेंगे। स्टूडेंट्स याद रखिए, Passive Voice में सेंटेंस कोई भी टेंस में गिवन हो हमेशा थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब यूज होती है। ये तो ये गोल्डन रूल है इसका कि हमेशा यूज होएगी थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। ठीक है, अब देखिए फर्स्ट सेंटेंस को हम फॉर्म करते हैं Passive Voice में, माय पेरेंट्स गाइड मी। अब जब हम इसको हम कन्वर्ट करेंगे Passive Voice में तो मी का बन जाएगा आई और आई के साथ लगता है एम, तो हमने लग-, लिख दिया एम। अब वर्ब है हमारी गाइड, इसकी थर्ड फॉर्म क्या बनेगी? गाइडेड, ईडी लगा देंगे, and then by my parents, जो सब्जेक्ट है वो बाद में आएगा। तो ये सेंटेंस बना I am guided by my parents. ठीक है, next sentence, she respects the teachers. अब यहाँ पे टीचर्स को पहले लिख देंगे टीचर्स, और टीचर्स के साथ क्या लगेगा इस एम आर में से? यस, आर। और वर्ब की, वर्ब क्या है इधर? रिस्पेक्ट्स, इसकी थर्ड फॉर्म क्या बनेगी? Respected. The teachers are respected by, अब देखो सब्जेक्ट क्या है इधर? शी। शी का क्या बनेगा? Her. The teachers are respected by her. तो इस तरह से हमने फॉर्म करने हैं Passive Voice के सेंटेंसेस। ठीक है, इस एम आर तो लगेगा ही लगेगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी, और बाकी आपको ध्यान रखना है कि जैसे सेंटेंस में गिवन है मी, शी, तो ये भी चेंज होते हैं। यहाँ पे हम बाय शी नहीं लिख सकते, उसका हमें बनाना पड़ेगा हर। अगर ही होता तो क्या लिखते? ही रिस्पेक्ट्स द टीचर्स होता तो लिखते बाय हिम। ठीक है, अब अगर सेंटेंस गिवन हो सिंपल पास्ट टेंस में, जैसे कि PV Sindhu won the match, तो ये जो सेंटेंस है Active Voice का, ये है सिंपल पास्ट टेंस में। कैसे आइडेंटिफाई करा? वर्ब से। देखिए विन जो वर्ब होती है उसका सेकंड फॉर्म होती है वन द वन, तो इसलिए ये सेंटेंस है सिंपल पास्ट टेंस में। इसी तरह से Miss Joshi explain the rules, तो ये जो सिंपल पास्ट टेंसेस के सेंटेंसेस हैं इन्हें कैसे फॉर्म करें Passive Voice में, ये देखते हैं अब हम। तो सबसे पहले तो हम इस एम आर की जगह अब यूज करेंगे वॉज या वर, और वर्ब वही थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब रहेगी। ठीक है, ये तो सिंपल सा रूल याद रखिए कि थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब ही यूज होती है Passive Voice में, और उससे पहले यूज होएगा वॉज या वर।
तो पहले सेंटेंस को हम फॉर्म करते हैं Passive Voice में, PV Sindhu won the match. तो सबसे पहले तो आएगा द मैच, और मैच एक सिंगुलर है तो इसके साथ लगेगा वॉज। द मैच वॉज, अब वर्ब जो थी, क्या वर्ब है ये? विन। तो विन की थर्ड फॉर्म भी वन ही होती है। सो हम इधर नीचे लिख लेंगे वन, उसके बाद by, the match was won by. अब सब्जेक्ट क्या था? पीवी सिंधु। तो पीवी सिंधु तो नाम है, राइट? तो वो तो एज इट इज रहेगा, तो हमने इधर लिख दिया PV Sindhu. The match was won by PV Sindhu. तो ये बन गया Passive Voice में सेंटेंस। अब नेक्स्ट सेंटेंस जो है, Miss Joshi explain the rules, आइए इसे फॉर्म करते हैं Passive Voice में। तो सबसे पहले तो हम लिखेंगे द रूल्स। अब रूल्स प्लूरल है इसलिए इसके साथ हम लगाएंगे were. The rules were explained, third form वही रहेगी एक्सप्लेन की, explained. The rules were explained, फिर लगाएंगे बाय, और इधर फिर से हमें एक नेम गिवन है by Miss Joshi. The rules were explained by Miss Joshi. ठीक है, तो ऐसे हम करेंगे सिंपल पास्ट टेंस के सेंटेंसेस को Passive Voice में। Now if we are given sentences in simple future tense, तो जब हम कैसे फॉर्म करेंगे Passive Voice? For example, my friends will help me. तो ये जो सेंटेंस है ये सिंपल फ्यूचर टेंस में है। कैसे पता चला? देखिए विल लगा हुआ है इधर, तो विल, शैल, ये जो सेंटेंसेस होते हैं ये फ्यूचर, सिंपल फ्यूचर टेंस के होते हैं। She will answer all the questions, तो ये भी सेंटेंस है सिंपल फ्यूचर टेंस में, विल लगा हुआ है इधर। तो अब हम इन सेंटेंसेस को कैसे कन्वर्ट करेंगे Passive Voice में, देखते हैं। देखिए रूल है, हम वही विल और शैल तो रहेगा ही, उसके साथ बन जा, लग जाएगा बी, यानी विल बी या शैल बी, और वर्ब की रहेगी थर्ड फॉर्म। जैसे कि पहले सेंटेंस को हम करते हैं कन्वर्ट Passive Voice में, my friends will help me. अब मी का क्या बनता है? आई, और इधर विल गिवन है तो हम लिखेंगे विल और उसके साथ लिख देंगे बी, आई विल बी। अब वर्ब क्या है? हेल्प। हेल्प की थर्ड फॉर्म क्या बनेगी? Helped. I will be helped by, अब फ्रेंड्स, माय फ्रेंड्स लिखा है तो वो तो एज इट इज रहेगा, बाय माय फ्रेंड्स। तो सेंटेंस बना Passive Voice में, I will be helped by my friends. Next sentence, she will answer all the questions. तो सबसे पहले द क्वेश्चंस, पर स्टूडेंट्स इधर ध्यान दीजिए, उससे पहले ऑल भी लगा हुआ है, तो हम ये सारा, ये तीनों वर्ड्स लेंगे। All the questions will be, will given है सेंटेंस में तो वो तो एज इट इज रहेगा, उसके साथ हम ऐड कर देंगे बी, विल बी। और वर्ब क्या है? आंसर। उसकी थर्ड फॉर्म क्या होगी? Answered. All the questions will be answered by, अब शी है, शी का मैंने क्या बताया था, क्या बन जाता है? Her. All the questions will be answered by her. तो ये बन गया सेंटेंस Passive Voice में। तो देखा कैसे हमने सिंपल फ्यूचर टेंस के सेंटेंसेस को फॉर्म करा Passive Voice में। विल बी या शैल बी लगाएंगे और third form of verb use करेंगे। नाउ अगर हमें सेंटेंस प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में गिवन हो तो कैसे कन्वर्ट करेंगे उसको Passive Voice में? जैसे कि the members are discussing my proposals. अब ये सेंटेंस प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में है, कैसे? देखिए इधर आईएनजी लगा हुआ है। आईएनजी अगर वर्ब के साथ होता है तो वो क्या होगा? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में आर है और उसके साथ है आईएनजी। एक और sentence, he is flying a kite. Verb fly है, उसके साथ आईएनजी लगा हुआ है, तो ये सेंटेंस भी है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में, यानी ये काम अभी हो रहा है। अब इन सेंटेंसेस को Passive Voice में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे? प्रेजेंट, प्रेजेंट है ये, तो अब प्रेजेंट टेंस में हमने देखा था इज, एम, आर, इनमें से कुछ यूज करते हैं, ठीक है, वो तो सेम ही रहा। अब स्टूडेंट्स कॉन्टिन्यूअस है ये टेंस, तो कॉन्टिन्यूअस को दिखाने के लिए जहां पे हम आईएनजी यूज करते हैं उस चीज को दिखाने के लिए हम यूज करेंगे बीइंग, B E I N G। बस यही एक चीज है जो आपको याद रखनी है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में कि बीइंग लगता है, और वर्ब की तो हमें पता ही है, वही थर्ड फॉर्म लगेगी। तो देखिए कितना इजी है इसको कन्वर्ट करना Passive Voice में। The members are discussing my proposals. तो सबसे पहले क्या आएगा? माय प्रपोजल्स। अब प्रपोजल्स जो है वो प्लूरल है तो उसके साथ लगेगा आर। माय प्रपोजल्स आर, और फिर हम लिखेंगे बीइंग, आर बीइंग। अब वर्ब को देखिए, वर्ब क्या है? डिस्कस। इसकी थर्ड फॉर्म बनती है डिस्कस्ड, और उसके बाद हम लगाएंगे बाय और फिर the members. The my proposals are being discussed by the members. अब सेकंड सेंटेंस को देखिए, he is flying a kite. तो पहले हम लिख लेंगे अ काइट। अब काइट सिंगुलर है तो उसके साथ लगेगा इज।
अ काइट इज और फिर being, a kite is being. अब वर्ब क्या है? वर्ब देखिए, फ्लाई है वर्ब। फ्लाई की जो थर्ड फॉर्म होती है वो होती है flown. A kite is being flown by और ही, ही का क्या बनता है? हिम। तो सेंटेंस बना Passive Voice में, a kite is being flown by him. ठीक है, तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के सेंटेंसेस को Passive Voice में फॉर्म करने के लिए इज एम आर और उसके साथ बीइंग और वर्ब की रहेगी वही third form of verb use करें। नाउ अगर हमें सेंटेंस पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में गिवन हो, जैसे कि Sonam was helping her mother. अब यहाँ पे वॉज लगा हुआ है यानी ये पास्ट है और आईएनजी फॉर्म यूज हुई है वर्ब की, तो यानी ये पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में है। एक और example, they were criticising us. तो ये दोनों ही सेंटेंसेस पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में हैं, इन्हें कैसे हम कन्वर्ट करेंगे Passive Voice में। अब पास्ट टेंस के सेंटेंसेस के लिए हमने पहले भी देखा था कि हम वॉज या वर यूज करते हैं। अब इधर कॉन्टिन्यूअस यानी आईएनजी फॉर्म ऑफ वर्ब यूज होती है, तो उसे दर्शाने के लिए, उसे दिखाने के लिए हम यूज करते हैं बीइंग, B E I N G, जैसे कि अभी हमने प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में यूज करा था, और वही वर्ब की हम यूज करेंगे third form. So let's convert these two given sentences in passive voice. Sonam was helping her mother. तो सबसे पहले अब देखिए इधर हर मदर है, तो हर अगर हम ऐसे ही लिख देंगे तो वो गलत हो जाएगा। किसकी मदर? सोनम की मदर। सो सोनम्स मदर, अब ये मदर जो है वो सिंगुलर है, वॉज, वॉज के साथ लगाएंगे हम being. Sonam's mother was being. अब वर्ब क्या है सेंटेंस में, देखो वर्ब क्या है ऊपर, हेल्प। हेल्प की थर्ड फॉर्म होगी हेल्प्ड, उसके बाद लगाएंगे by Sonam. Sonam's mother was being helped by Sonam. Next sentence, they were criticising us. अब देखिए अस है, अस का क्या बनेगा Passive Voice में? बनेगा वी, यानी हम। वी प्लूरल है, उसके साथ लगेगा वर। वी वर, फिर हम लगाएंगे बीइंग, बीइंग और वर्ब क्या है इसकी सेंटेंस में, वर्ब देखिए, वर्ब है क्रिटिसाइज।
क्रिटिसाइज की थर्ड फॉर्म होती है क्रिटिसाइज्ड बाय और दे, दे का क्या बनेगा? Them. We were being criticised by them. तो Passive Voice में स्टूडेंट्स ये ध्यान रखिए कि ये तो चीज आपको वर्ब वगैरह की third form, was, were, being ये सब तो करना ही करना है। उसके अलावा जो सब्जेक्ट वगैरह गिवन है और जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनको भी चेंज करना पड़ता है डिपेंडिंग ऑन कि क्या सेंटेंस में गिवन है वो। जैसे कि अस का इधर बना वी, दे का बना देम, ठीक है। तो ऐसे हम चेंज करेंगे पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंसेस के सेंटेंस को Passive Voice में। नाउ लास्टली अगर हमें सेंटेंसेस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में गिवन है तो उन्हें कैसे हम फॉर्म करेंगे Passive Voice में। For example, somebody has closed the main gate. तो देखिए यहाँ पे हैज यूज हुआ है, तो ये सेंटेंस क्या है? ये है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। इसी तरह से एक और सेंटेंस लेते हैं, I have received these orders. ये सेंटेंस में भी हैव यूज हुआ है, यानी हैज और हैव वाले सेंटेंसेस को हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में कहते हैं, राइट। तो इन सेंटेंसेस को हम कैसे फॉर्म करें Passive Voice में? इसके लिए हम यूज करेंगे हैज या हैव और उसके साथ लगाएंगे been, B double E N, been, और वर्ब की यूज करेंगे हम थर्ड फॉर्म, जैसे कि अभी तक करते आए हैं। सो हैज या हैव, उसके साथ लगेगा बीन और वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो पहले सेंटेंस को देखते हैं कैसे फॉर्म करेंगे Passive Voice में। Somebody has closed the main gate. तो पहले हम लिख लेंगे द मेन गेट। अब जो सिंगुलर में है वो मेन गेट जो है वो सिंगुलर फॉर्म है, तो इसके साथ लगेगा हैज, हैज के साथ लगाएंगे बीन, हैज बीन। अब वर्ब जो है स्टूडेंट्स प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में जो वर्ब है वो ऑलरेडी थर्ड फॉर्म में होती है, तो हम उसे एज इट इज यूज कर सकते हैं। हैज बीन क्लोज्ड बाय और फिर क्या गिवन है समबडी, तो इधर भी नीचे लिख लेंगे हम somebody. The main gate has been closed by somebody. देखिए कितना इजी है इसको Passive Voice में फॉर्म करना। Next, I have received these orders. तो सबसे पहले लिखेंगे दीज ऑर्डर्स जो प्लूरल में है, तो इसलिए हम यूज करेंगे हैव, हैव के साथ लगाएंगे बीन और वर्ब ऑलरेडी गिवन है थर्ड फॉर्म में रिसीव्ड, और फिर उसके बाद लिखेंगे बाय और आई का देखिए अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, आपने बाय आई नहीं लिखना है, वो कंप्लीटली रॉन्ग होता है। लिखेंगे by me, these orders have been received by me.
तो ये भी बन गया है Passive Voice में। तो देखा स्टूडेंट्स, मैंने आपको यहाँ पे कितने सारे बताए हैं कि कौन से टेंसेस अगर गिवन हो तो उन्हें कैसे फॉर्म करना है Passive Voice में। और स्टूडेंट्स एक बात मैं बताना चाहूंगी कि मैंने टेंसेस और वर्ब्स के ऊपर सेपरेट वीडियोस बनाई हुई हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है टेंसेस को लेके या वर्ब्स को लेके कि भाई कैसे उनकी थर्ड फॉर्म वगैरह होती है, तो आप मेरी सेपरेट वीडियोस जरूर देखिए, वो आपको मिल जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Now let's do some practice questions. Rewrite in passive voice. तो यहाँ पे ये सेंटेंसेस गिवन है, हमें उन्हें Passive Voice में लिखना है। पहला सेंटेंस है Mrs Rao was narrating an interesting story. तो देखिए ये जो सेंटेंस है इसमें आईएनजी यूज हुआ है, यानी ये कॉन्टिन्यूअस टेंस है। और मैंने आपको बताया था कि आईएनजी जहां पे कॉन्टिन्यूअस टेंस को दिखाने के लिए हम Passive Voice में क्या यूज करते हैं, बीइंग। तो ये सेंटेंस बनेगा एन इंटरेस्टिंग स्टोरी, अब वॉज क्योंकि सिंगुलर है और आईएनजी के लिए हम क्या लगाएंगे, being. An interesting story was being, और वर्ब की बन जाएगी third form narrated by Mrs Rao. ठीक है। Next sentence, she has shown great kindness. अब यहाँ हैज है यानी परफेक्ट टेंस में है और उसके साथ थर्ड फॉर्म ऑलरेडी होती है शोन, तो इसे इसमें हम क्या ऐड करेंगे, बस हमें ऐड करना है been, B double E N. तो सबसे पहले लिखेंगे ग्रेट काइंडनेस जो प्लूरल, सिंगुलर है, has been shown by, she का बन जाएगा her. Great kindness has been shown by her. Third sentence, fire crackers pollute air, यानी ये सेंटेंस सिंपल प्रेजेंट टेंस में है, तो इसका क्या बनेगा, हमें इज एम आर में से कुछ यूज करना है और थर्ड फॉर्म यूज करनी है वर्ब की। तो सबसे पहले लिखेंगे एयर, उसके साथ लगाएंगे इज, और पॉल्यूटेड वर्ब बन जाएगी polluted by fire crackers. Air is polluted by fire crackers. Next sentence, ये जो सेंटेंस है वो किसमें है, वो है फ्यूचर, सिंपल फ्यूचर टेंस में। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, क्या यूज करते हैं, विल या शैल के साथ बी लगाते हैं। तो देखिए ये बनेगा sentence the application will not given है, अब विल नॉट और उसके साथ लगाएंगे बी, और वर्ब की बनेगी थर्ड फॉर्म यानी एक्सेप्ट की बन जाएगी एक्सेप्टेड बाय ही का बन जाएगा him. The application will not be accepted by him. तो देखा हमने कैसे एक एक वर्ड के साथ हम कितना इजीली कन्वर्ट कर रहे हैं Passive Voice में। Next sentence, we did not like the movie. अब did not है यानी ये है सिंपल पास्ट टेंस में, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम करेंगे was और was या वर में से और वही वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो सबसे पहले लिखते हैं द मूवी, अब इसके साथ सिंगुलर है तो लग गया was not liked, verb जो है लाइक उसकी थर्ड फॉर्म बनी लाइक्ड बाय, अब वी है, वी की जगह क्या आएगा अस, बाय वी नहीं लिखेंगे वो गलत है। The movie was not liked by us. Last sentence, they are singing Christmas carols. अब यहाँ पे आईएनजी यूज हो रही है यानी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस, आर के साथ आईएनजी है यानी ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस है। तो इसमें हम क्या करते हैं, हम यूज करते हैं बीइंग, राइट। तो हम लिखेंगे क्रिसमस कैरल्स, जो प्लूरल है तो लगा आर बीइंग, अब वर्ब क्या है सिंग, सिंग की थर्ड फॉर्म होती है संग बाय, अब दे से दे की जगह क्या बन जाएगा them. Christmas carols are being sung by them. तो देखा स्टूडेंट्स, हमने कितनी आसानी से जो Active Voice के सेंटेंसेस थे उन्हें Passive Voice में कन्वर्ट करना सीख लिया। इनकी खूब प्रैक्टिस करिए, ये बहुत ही आसान टॉपिक बन जाएगा आपके लिए प्रैक्टिस करने से।